तो नमस्कार आद आप से श्रकाल राम खमागणी दोस्तों मैं रजनी स्वागत करती हूं आपका हमारे चैनल दा सक्सेस में तो दोस्तों सबसे पहले तो आज नवरात्रे हैं तो नवरात्रों की शुरुवात हो रही है तो आप सबको नवरात्रों की बहुत सारी शुब कामना है आप सबी के लिए नवरात्रे खुब सारी खुशियार लेके आए मातारानी आपके जिंदिगी में बहुत सारी कृपा ब में उस्टोरी और उन की स्टोरी जो उन्होंने शब्द लिखे मुझे जिस तरह से लिख से बहुंगे और कुछ में थोड़ा सा मेरा टच्पी में देने की कोशिश करोंगी और साध ही मैं उन कि आप लोगों को ये story कि मैं कोई fake story बना के नहीं सुना रही मतलब ये संगर्ष की कहानी सची लगे इसके लिए मैं एक दो उन से मैंने photo और उनकी marksheets की photo मंगाई थी क्योंकि मुझे भी विश्वास होना चाहिए ना क्योंकि मैं भी personally उनको जानती नहीं हूँ तो मुझे भी विश्वास होना चाहिए कि बच्चा जो कह रहा है वो सही कह रहा है तो मैंने उनकी marksheet पगेरा की photo मंगाई थी तो मैं वह भी अटेच कर दूँगे ठीक है और अगर आपको ये story inspiring लगती है तो please do like channel and subscribe my channel और अगर आप लोगों में से भी बहुत सारे लोगों के ऐसी स्टोरियां है जो आप लोग मेरे चैनल के through logo के साथ में share करना चाहते हो ताकि हम और भी जो बच्चे हैं जो चैनल से जुड़े हुए हैं जो अभी मोहित कुमार मीना जी की story तो सबसे पहले तो इन्होंने अपना परीचे दिया है कि मेरा नाम मोहित कुमार मीना है और मैं अलवर जिले की नारायनपूर तहसिल का रहने वाला हूं क्योंकि उन्होंने में को mail किया था और मैं mobile सा ही video record कर रही हूं कि मैं उनकी line to line नहीं पढ़ सकती इसलिए मैंने थोड़े से उनके points लिख लिए जो भी में में आपको बताने थे उनकी language मैंने यहां पर लिख ली इसलिए मैं थोड़ी से आपको उनकी story देख के बताऊंगी ठीक है तो यह कहा रहे हैं कि अलवर की नारायनपूर तहसिल का रहने वाला हूं मैं और जब मैंने 12th पास की तो मेरी उम्र थी 16 साल और मेरा सपना था कि मैं RS बनू और लेकिन तब मुझे पता चला कि 16 साल के उम्र में RS नहीं बन सकते उसके लिए graduation होनी चाहिए और कम से कम 21 साल के जब जोब आ जाएगी तो तुम आगे की तैयारी भी कर सकते हो अपने पेरों पे खड़ा होकर ठीक है तो इन्होंने भी सोचा कि मुझे BSTC कर लेने चाहिए साथ ही इन्होंने कहा है कि मैंने एक बार को सोचा कि अगर मैं 12th पास करके किसी शहर में चला जाता हूं अच्छ तो ऐसा मैं सोच भी नहीं सकता था कि मेरे घरवाले मुझे 5 साल रख सकेंगे क्योंकि इन्होंने बोला कि financial condition परिवार की इतनी जादा अच्छी नहीं थी तो मैंने BSTC करने का ही फैसला लिया तो इन्होंने BSTC के लिए इन्होंने जो प्री एक्जाम होती है उसकी थोड़ किये और इन्होंने कहा कि क्योंकि वही बात है कि वह ज़्यादा पैसे नहीं थे हमारे पास में तो मैंने private college चूज नहीं करी मैंने government college चूज करी और डाइट अलवर से मैंने BSTC करना शुरू किया ताकि मेरी fees कम से कम लगे और फिर मेरे सामने वही समझा आती थी कि मैं रहन किया ताकि बहुत कम खर्चे में minimum खर्चे में में वहां पर रह सकूँ और क्योंकि जो minimum fees होती है diet वगरा में इन colleges में भी इन्होंने लिखा है कि मेरे पास वह चुकाने के लिए भी पैसे नहीं थे तो उसके लिए मैंने एक बार को उधार पैसे लिए और कि जब scholarship आएगी मेरे college की वो दोनों मैंने चुका दी आगे इन्होंने लिखा है कि जैसे ही मैं मेरी BSTC complete BSTC की internship होती है तो internship के लिए मैंने मेरी गाउं के school चुनी और मैं अपने गाव आजाता हूं और गाव आने के बाद में उसे दर्मियान Corona COVID का दोर शुरू हो जाता है और उसके बाद मे मैं कभी college तो जाए नहीं पाया क्योंकि COVID शुरू हो कया था अब इन्होंने कहा कि खेर COVID हमारा इतना बुरा निकला क्योंकि मेरी मा है जो आंगन बाड़ी में आशा सयोगीनी वरकर है और 5-6,000 रुपए की उनके salary आती है तो हमें किसी के आगे हाथ नहीं पहलाना पड़ा और ठीक ठाक हमारा COVID निकला लेकिन इन्होंने कहा कि COVID में मुझे बहुत सब अनुभव हुआ जिससे मुझे जीवन के एक बहुत बड़ी सचाई और मेर को समझ में आई क्योंकि COVID में देखो एक तो बात देखो कि अभी ये बच्चा सिर्फ 16-17 साल का है 17-17 साल का एक और अपने घर की परिस्थितियों को देखके कितनी समझदारी की बाते कर रहा है उनकी जो लाइने थी उनको पढ़के मुझे ऐसे लगा कि मतलब जीवन की परिस्थितिया होती है बहुत चोटी उम्र में हमें maturity ला देती है इन्होंने लिखा कि COVID में मैंने कुछ परिस्थि हैं बच्चों का काम करती है हम 3 भाई बैन थे मैं और मेरे से 2 थी तो टीनों बच्चों की जिमएदाली मेरी माँ पर थी और इस बम को दिन रात उस पर काम करते हुए देखा तो मुझे ना ऐसे लगने ल정 कि मनद अब ना मेरे को नोकरी लगना बहुत जरूरी है मुझे इनका साहरा बनना है इस मी मी मास मेरे माँ अ कर देखता है तो इस तरह न बहुत है कि इस मेंगहाशन ही अब को लग सकते हएं तो मेरी मां को बेपन कहां से ही और अगर बाइदवे उनको उस टाइम पर कोविड हो जाता तो हमारा कौन रखवाला था मतलब कि आपको पता है उस टाइम पर बहुत बड़े बड़े लोगों की भी नहीं सुनी जा रही थी उनको भी सुईधाय उपलब्द नहीं हो पारी थी तो मैंने सोचा कि यार मा सिर् कि अगयर नोकनी लगना और मेरी फैमिली जो अभी लोवर मीडिल ख्लास लाइफ जी रही है कम से कम यो से मेढियो Fit пойд嗎 ले ही जाना है, आज ही मैं कुछ अमनलब देख रही थी तो जाकिर खान जो एक कोमेडियन भी है और बहुत अच्छा हिंदी पर बोलते भी हैं उनके दो लाइने याद आ गई कि एक 16-17 साल का बच्चा अपनी मा के लिए उस दर्मियान ही महसूस कर रहा है जब 16-17 साल के हम बच्चे जो ठीक फर्थाग परिवारों के होते है उनई में इतनी मैचुरेटी आईन ने पाती, वो देखी नहीं पाती है दुखदर्द रहें हमसरा कि 2 ृभब बच्च्छे हं, हम सब कुछ खाकर जाएंगे, और अब घर से निकले हैं तो इतिहास लिखकर ही जाएंगे जब हमें छोटी सी उम्र में इतनी maturity आ जाती है और इतनी अच्छी सोच जब हमें आने लगती है कि हमें family के लिए कुछ करना है तो सोच लो कि हम सही रस्ते पे जा रहे हैं और यही इन्होंने किया इन्होंने कहा कि lockdown में ही मैडम मैंने यूट्यूब से जी के भी के पढ़ना मैं इस सटर eerste जंश मिए ना इन्होंस से कंपता सटे छरुक अर्डीच और भाल जम मतनलव antika मैंने कुछ पूच देखा और वहां से मैंने इस तर अजया उसान एक यूट्वम बहुत अच्छा गया और मैंने जब कीप जोड़ी तो मेरे 117 नंबर बन रहे थे और जब रेट का रिजल्ट आया तो कटोफ भी 117 ही गई थी मैं बहुत खुश्वाज मेरा सेलेक्शन हो जाएगा सेलेक्शन हुआ भी पर क्योंकि मेरी उम्र उस टाइम पर बहुत कम थी और मुझे रिजेक्शन मिला मतलब मुझे न होया और ऐसे लगा कि क्योंकि मेरी फैमली मुझे वापस तैयारी करवाने में सक्षम नहीं थी मैं चाहता था कि उनका सारा बन जाओं पर मैं नहीं बन पाया और मुझे बहुत दूख हुआ और मुझे लगा कि यार अब मेरे पास फिर से ना तो इतना टाइम है ना ही इतन कि वेटा अगर तु फर्स्ट अटेंप में इतना अच्छा कर सकता है तो तु एक साल और लेले हमें एक साल और मुसीबतों की जिन्दकी जी लेंगे पर तुझे पढ़ना है और मैं फिर से लग गया मेहनत करने हैं लेकिन संगर्ष के दिन इतने आसान नहीं होते इन्होंने दिखा है कि जब मैं फिर से तयारी करने लगा तो इस बार मेरे सामने नए चैलेंजिस सामने थे देखो वीटियस अंसादनों वाली दिखते तो इनका सामने थी जो इन्होंने अपनी शब्दों में इतनी ज्यादा नहीं लिखी है लेकिन मैं समझ सकते हूं कि उस बच्चे अच्छी देखना अच्छी जगह खाना खाना अच्छी जगह घूमना मतलब सब कुछ सपने हर एक बच्चे के होते कि इसके नहीं होते लेकिन वह सारे सपने एक तरफ करके एक बच्चा सिर्फ यह सोच रहा है कि मुझे जल्दी से जल्दी मेरे परिवार का सहरा बनना है अज़ तो आप समझ सकते हों कि मतलब कि यह जो सोच होती है ऑन वह हुझे से करते हम दूब कर तो दूसरों से आगे बीले जाती है तो इनने में कहां कि इसवार मेरे सामने नए चैलेंज थे इसवार रीट का जो शिलिबस है वह पूरी तरह से चेंज हो चुका था रीट अ पूरे परिवार की इंकम 5000 रुपए थी तो मैं सोच भी नहीं सकता था कि मैं कहीं बाहर जाूँ और फिर मैंने अपने ही गाउं में एक लाइब्रेरी जॉइन कर ली और वहां पर फिर से नमबर में लिखे हैं, लिखा है कि पात्रता परिक्षा में रीट लेवल 1 में मेरे 124 नमबर आए और रीट लेवल 2 में जो मेरे 107 नमबर आए और मैंने जब मेरे BST से चल रहे थी तो मैंने ओपन कॉलेज से ही आपना जो BA है वो भी कंप्लीट कर लिया था तो मेरा BA complete हो गया था कि रीट लेवल 2 में मेरे 107 नमबर आए और उसके बाद में मैंने उसी वक्त CTAT की एकजाम दी और CTAT में भी रीट लेवल 1 में मेरे 112 नमबर आए और 2 में मेरे 107 नमबर आए और इस तरह से इन्होंने लिखा कि मैंने पात्रता परिक्षा तो पास कर ली चैलेंज था मेरे सामने मेंस एक्जाम पास करने के, क्योंकि मेंस एक्जाम जो थी, वो syllabus बहुत बड़ा था, मेंस एक्जाम का, और जो syllabus के लिए मेरे पास में sources नहीं थी, तो इन्होंने लिखा कि मैं एक library जाने लगा, और जी के मैं YouTube से पढ़ने लगा, और library में ही वहाँ प पे, तो उसके लिए, मतलब एक लड़की थी, जिनको मैं sister बोलता था, उन से मैंने बोला, उन्होंने उत्का शैप का course ले रखा था, रीट वाला तो उन्होंने, उनको मैंने बोला कि यार, बेहन तु मुझे रात-रात के लिए अपना course दे दे, मतलब पासवर्ट दे दिया रीट मेंस के तयारी करी, तो सोचो आप उस बच्चे का जजबा, मतलब मैं तो जब पढ़ रही थी न, ये लाइने तो ही मेरे गूस बंस आ रहे था, कि यार सच में, मतलब की, इसे कहते है महनत, और इसे कहते है सचा struggle, ठीक है, और इन्होंने कहा कि लेकिन फिर भी, कि चल विअने ओ्छ रहा रहे आती थी, तो हमेश्ञ में डर जाता था कि यार, मेरी माह के पास ना तो इतने पैसे हैं, की वो पैसे दे पाएगी, और ना ही मेरे पास इतना समय है, ना ही मेरे पास अंसाधन है, कि मैं फिर से तयारी कर पाऊँगा, इस बार नहीं हुआ, तो मैं आगे क्या करूंगा बहुत तरह के सवाल आते थे और बहुत तरह का डर भी लगता था लेकिन वो कहते हैं ना चार लाइने मैं इनके लिए फिर से कहूंगी कि जो मैंने जब मेरा फर्स गर्ड तर रिजल्ट आया था तब मैंने अपने उस पर स्टेटस पर डाली थी यह लाइने कि कैसे हार जाओं मैं अपनी तकलिफ हो के आगे मेरे तरक्की की आस में कब से मेरी मा बैठी हुई है तो यही बात है कि यार उन्होंने भी सोचते होंगे म मोहिजे भी कि यार मेरी मा बैठी है पिछे अगर मैं मैं रुख तो नहीं सकता मेरे पास मेहनत करने के अलावा और कोई ऑप्शन ही नहीं है इसलिए मैं कहते हूं जैसे आप लोग जो कमेंट करते हो ना मैडम आपकी स्टोरी हमसे मैच खाती है हम फील करते हैं ऐसी थोड़ी बहुत दिक्कते चेंज होती है बार कि स्ट्रगल सब का एक जैसा साही होता है इसलिए आप गई बार लिखते हो कि मैडम अभी भी आपकी आवाज में इतना दर्द क्यों दिखता है कि कि लोग यकीन नहीं करेंगे लेकिन मेरे आफ वाज आता है जब भी मैं किसी कि आसी स्टोरी सुनती हूं या फिर पढ़ती हूं क्योंकि मैं फील करते हूं यार मुझे फील होता है मुझे अपनी याद आती है कि हां यार सेम सिटूएशन में मैं भी गुजरी थी और मैं चाहती हूं कि हर एक बच्चा जो मेहनत कर रहा है वो बहुत आगे जाए खेर आगे बताते हैं तो मोई जी कहा रहे हैं कि इसके साथ ही जब मैं रीट का पेपर देके आया इन सारी परिस्तितियों से गुजरते हुए उसी दिन मुझे खुद पर विशास हो गया था कि यार इमानदारी से की हुई मेहनत ना कभी खाली नहीं जाती क्योंकि पेपर देते जाओंगा और यह बंदा लिखता है कि जिस तिन मतलब कि रीट की एक्जाम हुई मैं पेपर देके घर आ गया और मैंने एक प्राइवेट स्कूल जॉइन कर ली उसमे मुझे पांच हजाव रुपए के सेलरी मिलती थी वह इसलिए क्योंकि जिस लाइबररी में पढ़ता थ मेरे पास मैं पैसे नहीं थे इतने दिन से उसके फीस भाकी थी तो सोचा कि उसके फीस भी चुका दूँगा और अपनी मां का भी हाथ बठा दूगा तो, फिर से कहाऊंगी, ये होता है संघश, हम सब यू करते रहते हैं, न हम इतनी बार फेल हुए, हम ये वे हैं, हम वो हुए, उमारे सामने बहुत एक्जांपल है यार, बहुत हैं, जो की बहुत, कुछ परिस्तितिआं जेल कर आगे निकले हैं, और ये लोग बहुत आगे जाहेंगे बहुत सारे एक्जामपल है खेर इन्होंने लिखा है जिस दिन रिजल्ट आया रिट का उस तिन जैसे मेरा पीडिएफ में नाम आया तो मैं और मेरी मां दोनों की आंखों में आशु बह रहे थे और इन्होंने सेम टो सेम लाइन लिखिए मेल में खेर आशु तो बिभी बह रहे हैं जब में ये लाइने लिख रहा हूं तो आप सब फील कर सकते हो कि जिस दिन आपका रिजल्ट आएगा जिस दिन मेरा रिजल्ट आया था मैं भी इसी तरह से रो रही थे और जिस दिन आपका रिजल्ट आएगा आप भी इसी तरह से रोगे तो ऑटमेट कि मुझे पता है रीट में पास होना कोई बहुत बड़ी चीज नहीं है लेकिन जिस छोटे से उम्र में ये मुकाम पाया है उस उम्र में पास होना बहुत बड़ी चीज होती है कि गुद्यस साल के उम्र में इस वुकाम पहुँचे और एग्यों अपिस साल की कर लिया कि मेरे सपने आले सी अ Nh run ने लिखा है कि मेडम के द्यारी मैंने शुरू कर दी है क्योंकि रस की कोचिंग के लिए मैंने फिर से विएसे उधार ले लिए क्योंकि एक मेन बाद तो मेरी सेल्री आना शुरू हो जाएगा तो इस बार पैसे चुकाने का डर नहीं है और सपना है कि रस बनू और अगर मैं ही बन पाया तो लेक्चरर तो मैं बनूंगा ही चोटी से उम्र है अभी मैं तो मैं बच्चा ही मानती हूं कि मेरे मेरे को तो 19-20 साल में इतनी मैचुरीटी थी नी हम तो बस कॉलेज कर रहे थे और कॉलेज में चलते थी वो पड़ लेते थे ऐसे लगता था कि अच्छा नोकरी नोकरी तो ग्रिजवेशन के बाद में सोचें नी थे क्योंकि financially इतना दबाव ने था उस टाइम पर उम्र भी छोटी थी तो मैं तो इस उम्र को बहुत छोटा मानती हूं लेकिन जो परिस्तितियां होती है वो हमें बहुत मैचुर कर देती और इन परिस्तितियों को कौन तो अपना फायदा बना लेता है और कौन अपना एक तरह से weep point बना कर रहता है कि हम तो गरीब हैं हम तो गरीब हैं नहीं यार हमारी जो कमी है वही strength बनाओ जैसे मैं कहती हूँ अपने जो आंसु हैं उनको बहन दो और उननी को अपनी ताकत बनाओ लोग जो कहते हैं उनको यह नहीं कि मुझे कैसे कह दिया सुन लो और ज पहले से लिखके रखो, मैंना पहले से लिखके रखती थे कि जिस दिन मैं बनूगी ना यह लगाओंगी, जैसे मैंने अभी माँ वाली लाइन बताई, मैंने पहले से लिखके रखा था, वनलब जो भी पॉइंट्स मुझे अच्छे लगते थे, जो भी शायरियां मुझे एक दिन कामयाब हो जाओंगी, और एक दिन मैं नालायक से नायाब हो जाओंगी, तो आपको भी कहते हो, यह सब चीजे में मोटिवेशन देती है, कुछ भी अच्छे लाइन लगे, वो अपना स्क्रिंशोट लेकर रख लिया करो, कि यार यह लाइन मुझे भी लगानी है, जिस दिन मैं बन जाओंगा, उस दिन लगाओंगा, मैं यह लाइन है, तो इनोरे लास्ट में यह लिखा है, कि मैडम, आपका जो चैनल है, वो मैं उस ताइम देखता था, जब मुझे बड़ी निराशा फील होती थी, और हमेशना मैं आपसे मोटिवेट होता था, इसलिए स्टोरी आपके साथ शेयर कर रहा हूं, तो सबसे पहले तो कि हाँ, अगर मेरा चैनल थोड़ा सा भी आपको सपूर्ट कर रहा है, तो वो भी मेरे लिए तो एक बड़ी उपलब्दी है, यार, कि ऐसी तो कहानिया होती है, जो हमें उस समय निराशा से निकालने का काम करते ह हम अपने फीलिंग्स किसी से शेयर नहीं कर पाते हैं, बनने के बाद में तो हम बहुत शेयर कर देते हैं, लेकिन बनने से पहले कोई नहीं सुनता हमारी है, तो उस टाइम पे हमें ऐसे कहानिया बड़ी मोटिवेट करते हैं, लास्ट में इन्होंने लिखा है, ना पूछो और से नहीं खुद से वादा किया है, तो यह है मोहित कुमार मीना जी के स्टोरी, आप सभी लोगों को पसंद आई होगी, और अगर पसंद आई है तो प्लीज इस कारनी को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, ताकि जो भी बच्चे दिन को यह लग रहा है कि ओ माई क्या करूँ, इनके सामने भी तो कोविड था, लोगडाउन था, यार अभी अंधिरा है तो रोशनी तो आएगी ना, अजार सही तर लगी है, पता भी नहीं चलेगा, लो महीने कहा निकल जाएंगे, चालिस दिन की तो बात है, बहुत जल्दी विकेंसी आएंगी, तो अग सवेरा उसके अगला है, तो अगर जिन्देगी में अभी अंधिरा चल रहा है, तो उससे अगला ही सवेरा है, अगर ऐसे कहानिया आप लोगों को पसंद आती है, और आप लोग भी अपनी सक्सेस स्टोरी मेरे साथ शेयर करना चाहते हैं, तो आप यहाँ पर नीचे कमेंट कर सकते हैं, अगर मुझे थोड़ा लगेगा इंट्रेस्टिक, तो मैं आप लोगों को मेरी मेल आईडी दे दूँगे, आप उस पर मेल करके मुझे बता सकते हैं, बागी वीडियो देखने के लिए थेंक यू सो मच, नेक्स्ट वीडियो और किस टॉपिक पे चाहते हैं, वो भी कमेंट करके बताएं, और वाइरल राजिस्तानी टीचर के नाम से इंस्टाग्राम आइडी है, उसे भी जल्दी से जल्दी फोलो कर लें, और वाकी बने रहे हैं ये चैनल के साथ वीडियो देखने के लिए थेंक ये सो मच, बाबाई